नमस्कार दोस्तों, मैं sumit mishra एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का mishra ji technical YouTube channel में। दोस्तों, एशियन गेम्स 2018 की ये दोबारा रिवाइज्ड वीडियो है। पिछली वीडियो में दोस्तों मैंने कल बनाया था, उसमें थोड़ी सी टाइपिंग में एरर आ गई थी। दरअसल हुआ क्या दोस्तों कि मैं आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो प्रोवाइड करना चाहता था और उसके लिए टाइपिंग में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता था, इस वजह से मैंने उसको किसी अन्य लोग से मैंने उसको टाइप करवाया था। तो उसमें उस टाइपिस्ट ने थोड़ा सा मिस्टेक कर दिया था और उस मिस्टेक की वजह से मुझे दोबारा ये वीडियो बनानी पड़ी, क्योंकि मैं आप लोगों को गलत जानकारी नहीं दे सकता हूँ। तो आप लोगों में से कुछ लोगों ने मुझे कमेंट करके कल बताया कि सर इसमें यहाँ पर गलतियाँ हैं, तो उस गलती को इस वीडियो में मैं सुधार कर और अच्छे से दोबारा से एक्सप्लेन करके मैंने ये वीडियो बनाई हुई है और कुछ और भी क्वेश्चंस को इंक्लूड किया हुआ है। तो सबसे पहले धन्यवाद तो उनका करना चाहूँगा जिन लोगों ने मुझे कमेंट करके कल बताया कि सर यहाँ यहाँ पर एरर है। तो thank you यार सो मच कि आप लोगों ने समय रहते ये चीज़ें बता दी और जिससे और लोगों का नुकसान ना होने पाए। तो इस वजह से मैं ये दोबारा वीडियो बना रहा हूँ, तो इसको बड़े ध्यान से देखिएगा दोस्तों, ये पूरी तरीके से करेक्ट है और पूरी सही सही जानकारी है, तो इसको आप लोग बहुत ध्यान से देखेंगे, ठीक है। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले दोस्तों आपको बता दूं कि इस वीडियो की पीडीएफ फाइल आप डायरेक्ट टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप पर आप सभी पीडीएफ फाइल एक साथ डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए चलते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन है, अट्ठारहवें Asiyai खेलों का आयोजन कहाँ हुआ? अट्ठारहवें Asiyai खेलों का आयोजन कहाँ हुआ? Indonesia की राजधानी Jakarta और पालमबर्ग में। कहाँ हुआ? Indonesia में, यानी कि बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा। अब ये अठारहवां Asiyai khel पहला Asiyai khel हुआ जो दो सिटी में कंडक्ट हुआ। कौन कौन सी सिटी थी? एक तो थी Jakarta जो कि उसकी राजधानी ही थी, और दूसरा था पालेमबर्ग बंग। कौन सा था? पालेमबंग। ओके, पालेमबंग। चलिए नेक्स्ट है, अठारहवें Asiyai खेलों का मोटो क्या था? तो ये मोटो और थीम दोस्तों बहुत पूछा जाता है। तो अठारहवें Asiyai खेलों का मोटो क्या था? एनर्जी ऑफ एशिया। क्या था? एनर्जी ऑफ एशिया, यानी कि एशिया की ऊर्जा, एशिया की ऊर्जा, यही था अठारहवें Asiyai खेलों का मोटो। नेक्स्ट है, अठारहवें Asiyai खेलों का शुभंकर क्या है? तो अठारहवें Asiyai खेलों में दोस्तों तीन शुभंकर थे। कौन कौन से थे? एक सींग वाला गैंडा, हिरण और स्वर्ण पक्षी। ये तीनों जो थे, ये तीनों Asiyai khel 2018 के शुभंकर रहे हैं। तो इस वजह से इसमें डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा, तो थ्री का डी होगा। तो अठारहवें Asiyai खेलों में शुभंकर अगर पूछा जाए तो फिर तीनों शुभंकर थे, एक सींग वाला गैंडा, हिरण और स्वर्ण पक्षी। ओके, चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है, 18वें एशियाई खेलों के उद्घाटन समारोह में भारतीय दल का ध्वजवाहक कौन बना? तो ये उद्घाटन समारोह में पूछा है। उद्घाटन समारोह में दोस्तों कौन था? नीरज चोपड़ा। तो उद्घाटन समारोह अगर पूछे तो नीरज चोपड़ा ध्वजवाहक थे, और अगर समापन समारोह पूछे तो समापन में कौन था? rani rampal. कौन थी? rani rampal. अब बात करते हैं नीरज चोपड़ा कौन है। नीरज चोपड़ा दोस्तों जेवलिन थ्रो के एक खिलाड़ी हैं। कौन है? जेवलिन थ्रो। जेवलिन थ्रो आप भाला फेंक के नाम से भी जानते हैं। और rani rampal कौन है? rani rampal दोस्तों इंडियन हॉकी वुमेन्स टीम की लीडर हैं, कैप्टन हैं। कौन है? इंडियन हॉकी टीम्स की कैप्टन, वुमेन टीम की कैप्टन। ओके, चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है, एशियाई खेलों में 1500 मीटर दौड़ प्रतिस्पर्धा में स्वर्ण पदक किसने जीता? तो एशियाई खेलों में 1500 मीटर स्वर्ण प्रतिस्पर्धा में किसने जीता? जिनसन जॉनसन ने। किसने जीता? जिनसन जॉनसन ने। तो यानी कि फाइव का सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा। ओके, नेक्स्ट है, एशियाई खेलों में भारत ने किस देश को हॉकी में पराजित करके छियासी वर्षों की सबसे बड़ी जीत हासिल की? तो एशियाई खेलों में भारत ने हांगकांग को पराजित करके छियासी वर्षों की सबसे बड़ी जीत हासिल की है। ओके, तो यानी कि सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है, एशियाई खेल 2018 में भारत का कौन सा स्थान रहा है? तो एशियाई खेल 2018 में भारत का स्थान रहा है आठवां। कौन सा रहा है? आठवां। और इस बार भारत की बहुत ही ज़्यादा बखान हुई है इस वजह से क्योंकि भारत ने प्रदर्शन बहुत अच्छा किया है एशियाई खेलों में। तो भारत ने टोटल 69 मेडल जीते हैं। कितने जीते हैं? 69 मेडल टोटल जीते हैं। अब आठवां स्थान है तो फिर आपके मन में सवाल उठ रहा होगा कि पहला स्थान कौन है? तो पहला स्थान है दोस्तों चाइना का। किसका है? चाइना का। पहला स्थान है चाइना का। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है, एशियाई खेल 2018 में भारत ने किस खेल में सबसे ज़्यादा पदक जीता है? तो किस खेल में सबसे ज़्यादा पदक जीता है? एथलेटिक्स में। एथलेटिक्स में भारत ने सबसे ज़्यादा पदक जीता है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, एशियाई खेल 2018 में भारत ने कुल कितने पदक हासिल किए? तो अभी मैंने बताया कि एशियाई खेल 2018 में भारत ने कुल 69 मेडल हासिल किए। कितने? उनहत्तर मेडल हासिल किए। नेक्स्ट है, एशियाई खेल में स्वर्ण पदक हासिल करने वाले अमित पंघाल का संबंध किससे है? तो ये क्वेश्चन जो है मिसप्रिंट हो गया था, पिछली बार मिस टाइप हो गया था। तो अमित पंघाल का संबंध किससे है? मुक्केबाजी से। तो अमित पंघाल मुक्केबाज हैं और इस बार स्वर्ण पदक जीते थे एशियाई खेल 2018 में। ओके, नेक्स्ट है, सौरभ चौधरी ने किस प्रतियोगिता में भारत के लिए स्वर्ण पदक प्रदान किया, प्राप्त किया? तो सौरभ चौधरी ने दोस्तों निशानेबाजी में स्वर्ण पदक प्राप्त किया है। किसमें? निशानेबाजी में। सौरभ चौधरी एक निशानेबाज हैं। नेक्स्ट है, एशियाई खेलों में भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक किसने जीता? तो दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये काफ़ी बार ऐसा पूछा जाता है, किसी भी खेल हो, कोई भी वर्ल्ड लेवल का गेम हो, उसमें भारत की तरफ से पहला पदक कौन प्राप्त किया, ये बहुत ज़्यादा मायने रखता है। तो ये कई कई बार एग्जाम में पूछा भी जाता है, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो बजरंग पूनिया ने जो थे वो एशियाई खेलों में भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक जीते थे। तो बारह का बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है, एशियाई खेल में निशानेबाजी में स्वर्ण पदक जीतने वाली प्रथम महिला कौन थी? तो एशियाई खेलों में निशानेबाजी में स्वर्ण पदक जीतने वाली प्रथम महिला थी राही सरनोबत। कौन थी? राही सरनोबत, यानी कि बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट है, किन खिलाड़ियों ने टेनिस खेल की पुरुष युगल प्रतिस्पर्धा में स्वर्ण जीता है? तो टेनिस खेल की पुरुष युगल प्रतिस्पर्धा में पूछा है तो रोहन बोपन्ना और दिविज शरण ने स्वर्ण पदक जीता है। तो यानी सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा। ये ट्वेंटी क्वेश्चन दोस्तों एशियाई गेम से रिलेटेड बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए। तो अगर आप इस वीडियो को देख लेते हैं ध्यान से और इन बीस क्वेश्चंस को तैयार कर लेते हैं तो आपका एशियन गेम्स से कोई भी क्वेश्चन इनकरेक्ट नहीं होगा एग्जाम में। तो इसको बहुत ध्यान से देखिएगा दोस्तों, और अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक ज़रूर कीजिए, लाइक। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, एशियन गेम्स 2018 में भारतीय महिला हॉकी टीम ने कौन सा पदक जीता है? तो एशियन गेम्स 2018 में भारतीय महिला हॉकी टीम ने जीता है silver medal. क्या जीता है? Silver medal. अब भारतीय महिला हॉकी टीम दिया है तो भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने क्या जीता है? तो भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने जीता है ब्रॉन्ज मेडल। कौन सा जीता है? Bronze medal. तो पुरुष हॉकी टीम अगर पूछा जाए तो ब्रॉन्ज मेडल और महिला हॉकी टीम पूछा जाए तो silver medal. अब silver medal जीता है तो किससे हार के जीता है? तो भारतीय महिला टीम जो हारी है, हॉकी टीम में हारी है, वो जापान से हारी है। ओके, तो जापान से हॉकी टीम में हारी है और कबड्डी में हारी है ईरान से। तो इस क्वेश्चन से इतना आपका तैयार हो जाता है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, एशियन गेम्स 2018 में भारतीय पुरुष कबड्डी टीम ने कौन सा पदक जीता है? तो भारतीय पुरुष कबड्डी टीम ने पूछा है तो भारतीय पुरुष कबड्डी टीम ने जीता है ब्रॉन्ज मेडल। क्या जीता है? Bronze medal. और भारतीय पुरुष कबड्डी टीम किससे हार कर जीती है? तो ईरान से हार कर जीती है। ओके, ईरान से सेमीफाइनल हार गई थी तो फिर silver medal, वो सॉरी ब्रॉन्ज मेडल जीती है। और भारतीय महिला कबड्डी टीम ने कौन सा मेडल जीता है? भारतीय महिला कबड्डी टीम ने जीता है silver medal. कौन सा जीता है? Silver medal. और किससे हार कर जीती है, मतलब फाइनल किससे हारी थी? तो भारतीय महिला टीम फाइनल हारी थी कबड्डी में ईरान से। ईरान से दोनों हारी थी, भारतीय पुरुष टीम भी और भारतीय महिला टीम भी। तो जबकि महिला टीम जो थी वो फाइनल हारी थी और पुरुष टीम जो थी वो सेमीफाइनल हारी थी। तो पुरुष कबड्डी टीम पूछा है तो फिर ब्रॉन्ज मेडल करेक्ट ऑप्शन होगा। अगर महिला टीम कबड्डी टीम पूछे तो सिल्वर ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा। तो इस क्वेश्चन से इतना आपका तैयार हो जाता है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है, बैडमिंटन प्रतिस्पर्धा में किसने रजत रजत पदक जीता है? रजत यानी कि सिल्वर। तो किसने silver medal जीता है? P V sindhu. P V sindhu दोस्तों हाल फिलहाल के कई गेम्स में लगातार फाइनल हारती आई हैं, तो फाइनल ये काफ़ी बार हार रही हैं। तो यहाँ से भी आप याद रख सकते हैं, क्योंकि अभी कॉमनवेल्थ गेम में भी ये हारी थी और उसके बाद उससे पहले रियो ओलंपिक में भी ये हारी थी। तो silver medal P V sindhu जीती हैं। नेक्स्ट है, तेजिंदर पाल का संबंध किस खेल से है? तो तेजिंदर पाल का संबंध है दोस्तों गोला फेंक से। किससे है? गोला फेंक से, यानी डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट है, एशियाई खेलों में रोइंग टीम ने कौन सा पदक जीता है? तो रोइंग टीम दोस्तों पूछा है, तो रोइंग टीम ने जीता है silver medal, यानी कि रजत पदक जीता है। तो रजत यानी सिल्वर, बी ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट है, एशियाई खेलों में समापन समारोह में भारतीय दल का ध्वजवाहक कौन बना? तो मैंने आपको बताया कि अगर पूछे उद्घाटन समारोह, तो उद्घाटन समारोह में किसने किया था ध्वजवाहन? नीरज चोपड़ा में। और समापन समारोह में किसने किया? rani rampal ने। नीरज चोपड़ा भाला फेंक यानी कि जेवलिन थ्रो से संबंधित हैं और rani rampal भारतीय महिला हॉकी टीम की कैप्टन हैं। तो समापन समारोह पूछा है तो बी ऑप्शन यानी rani rampal बिल्कुल करेक्ट होगा। और इस पीडीएफ की दोस्तों मैंने आंसर की भी रिवाइज करके इसमें अपलोड की है, तो ये दोबारा मैंने पीडीएफ फाइल बनाया और दोबारा मैंने एक्सप्लेन किया, क्योंकि गलत जानकारी हम आप लोगों को नहीं दे सकते हैं। उसमें थोड़ा सा एरर आ गया था टाइपिंग में और टाइपिस्ट की वजह से, तो अब मैंने इसको दोबारा क्रॉस चेक करके फिर से वीडियो अपलोड किया है। तो अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। और इस वीडियो का पीडीएफ फाइल दोस्तों आप टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप पर आप सभी पीडीएफ फाइल एक साथ डाउनलोड कर सकते हैं। तो टेलीग्राम ग्रुप से आप दोस्तों जुड़ जाइए तुरंत ही। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और साथ ही अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और पास के बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूं तो तुरंत आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और इसके साथ ही दोस्तों मैं करंट अफेयर की डेली वीडियो अपलोड करता हूं, तो सुबह उठकर आप लोग डेली हैबिट बनाइए करंट अफेयर की वीडियो देखने की। अगर आप वो करंट अफेयर की वीडियो देखते हैं तो उसके साथ साथ आपका जीएस का भी काफ़ी सारा पोर्शन तैयार होता चलेगा। उसमें कई सारे मैं जीएस के पोर्शन भी बताता हूँ। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.